लोक अप के बाद पूनम पांडे ने शुरू की नए जीवन साथी की तलाश पूनम ने किया बड़ा खुलासा रियालिटी शूर लोक अप से निकलने के बाद पूनम पांडे अब नए जीवन साथी की तलाश शुरू कर चुकी है खुद पूनम पांडे ने एक entertainment अक्वार को दिये गए इंटर्वियो में इस بात का खुलासा किया है दरसल लॉक अप में पूनम का होट अंदाज दरशकों और फैंस को देखने मिला पूनम को लॉक अप में दरशकों ने भरपूर प्यार दिया इस बात का अंदाज़ा सिर्फ इसी से लगाया जा सकता है कि पूनम पांडे को लोकप में रहते हुए दो बार जनता का सबसे अधिक वोट मिला था पूनम पांडे जब शू से बाहर हुई तब भी वो जनता द्वारा मिले कम वोटिंग के कारण नहीं बलकि टास्क हारने के कारण बाहर हुई थी ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि पूनम पांडे को एक बार फिर जनता का फरपूर प्यार मिल रहा है पूनम पांडे ने लॉक अप में रहते हुए अपने जीवन से जुड़े, कुछ कड़वे सच भी बताये थी, पुर्वपती और उनके अत्याचार की दास्तान सुनाई थी लेकिन पूनम अप मूवाउन कर चुकी है, इंटर्व्यू में पूनम ने बताया कि अब वो जीवन में आगे बढ़ना चाहती है और वो एक सचे इंसान की तलाश में है, वो धेर सारा काम करना चाहती है इतना ही नहीं पूनम ने ये भी बताया कि लॉक अप में आने से पहले उन्हें ये डर लग रहा था कि उनकी कंगना के साथ लड़ाई हो सकती है और उन्हें ऐसा भी लग रहा था कि ऐसा ना हो कि जनता उन्हें और कम पसंद करने लगे लेकिन कंगना ने हर मौके पर पूनम को सपोर्ट किया और ये बात देखकर पूनम को काफी खुशी मिली पूनम ने बताया कि लॉक अप ने उन्हें बहुत कुछ सिखाया है और वो खुद में ही अपने आपको पहले से बहतर महसूस कर रही है टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रही हमारे चैनल से और अपने प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं